तो गाइस जब भी आप अपने youtube चैनल पर वीडियोस अपलोड कर रहे हैं तो कुछ ऐसा पॉपअप आपको देखने को मिल रहा है एंड पिछले कुछ समय से आपके चैनल है उस पर वीडियोस अपलोड नहीं हो रही। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि क्यों ये problem आपको देखने को मिल रहा है एंड कब तक आपके चैनल पर वीडियोस अपलोड नहीं होगी एंड किस प्रकार इसको ठीक करना है एंड कौन सी वो गलती है जो आपको नहीं करनी है जिसकी वजह से आपके चैनल पर एक या डेढ़ महीने तक भी वीडियोस अपलोड नहीं होगी। एंड एग्जैक्ट कितने दिन बचे हैं आपके चैनल पर वीडियोस अपलोड होने में या फिर कितने दिनों बाद आपका जो चैनल उस पर वीडियोस अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा वो भी आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। एंड इस वीडियो को वॉच करने के बाद भी अगर आपकी problem रह जाए तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, मैं हंड्रेड परसेंट ट्राई करूँगा कि जो आपकी problem है उसका सोल्यूशन दूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये problem आपको क्यों देखने को मिल रहा है। तो ये problem जब आपको देखने को मिलता है जब आपके चैनल पर community guideline strike आया हो। एंड community guideline strike तब आता है जब आपने कोई ऐसा वीडियो बनाया हो जिसमें आपने किसी एप्लीकेशन के सब्सक्रिप्शन को फ्री में लेना या फिर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के द्वारा या हैक वर्जन के द्वारा आप किसी एप्लीकेशन का फ्री में सब्सक्रिप्शन लेते हैं एंड उसके बारे में youtube पर बताते हैं, तो यहाँ पर आपको community guideline strike है वो देखने को मिल सकता है, या फिर चाइल्ड एब्यूजमेंट है उसके द्वारा आपके चैनल पर community strike आ सकती है। यानी कि कोई ऐसा वीडियो जो बच्चों के प्रति हेट फैलाने का काम कर रहा हो। मोस्टली इन्हीं कारणों से आपके चैनल पर community guideline strike आता है। एंड और भी बहुत से कारण हैं, अगर वो आपको जानने हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो अब बात करते हैं कि अगर आपके चैनल पर community guideline strike आया है तो वो कब तक हटेगा। तो यहाँ पर फर्स्ट community guideline जब आपको आता है तो यहाँ पर आपको सात दिन का टाइम दिया जाता है कि सात दिन तक जो आपका चैनल है वहाँ पर कोई वीडियोज़ अपलोड नहीं होती। एंड अगर यहाँ पर आप बार बार वीडियोज़ अपलोड करने का ट्राई करते हो तो यहाँ पर आपका टाइम लाइन है वो बढ़ जाता है। अगर आप बार बार ट्राई करते हो तो यहाँ पर वो बढ़ता ही चला जाता है। एंड यहाँ पर एक महीना या उससे भी ज़्यादा टाइम तक आपका जो चैनल है उस पर वीडियोज़ अपलोड नहीं होगी। तो यहाँ पर आपको बार बार ट्राई नहीं करना है कि जो आपका चैनल है उस पर वीडियोज़ अपलोड होगी। सात दिनों तक आपका जो चैनल है उस पर कोई वीडियोज़ अपलोड नहीं होगी। एंड कितने दिन बचे हैं आपके चैनल पर वीडियोज़ अपलोड होने में, वो अगर आपको चेक करना है तो वो किस प्रकार करोगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको चले आना है अपने क्रोम ब्राउज़र पर।
यहाँ पर आपको सर्च करना है youtube dot desktop site studio. तो यहाँ पर जो ये है आपको वेबसाइट यहाँ पर सर्च करना है। देन यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसी वेबसाइट ओपन होगी। तो यहाँ पर सिंपली आपको जो अपना youtube स्टूडियो है वो डेस्कटॉप साइट पर ओपन करना है, जो कि आपने पहले भी कई बार किया होगा। एंड जैसे ही आप यहाँ पर अपना youtube studio ओपन करोगे डेस्कटॉप साइट में, तो यहाँ पर आपको ऊपर ही ऊपर डैशबोर्ड में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा चैनल वायलेंस करके। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने एक और पेज ओपन होगा एंड यहाँ पर जो आपके चैनल की स्ट्राइक की सारी इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी।
एंड ऊपर ही ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा कि कितने दिनों में जो आपकी वीडियोज़ है वो आपके चैनल पर अपलोड होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे को दिखाया जा रहा है वन डे लिफ्ट। तो यहाँ पर एक दिन के बाद जो मेरी वीडियोज़ है यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से आप पता कर सकते हो कि कितने दिनों में जो आपके चैनल पर वीडियोज़ है वो अपलोड होना स्टार्ट हो गई। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वन डे मेरे को दिखाया जा रहा है, यानी कि एक दिन के बाद मैं यहाँ पर आसानी से अपने चैनल पर वीडियोज़ है वो अपलोड कर सकता हूँ। एंड नीचे भी कुछ इन्फॉर्मेशन दिखाई जा रही है कि कब आपके चैनल पर स्ट्राइक आई है एंड कितने दिनों बाद ये एक्सपायर हो जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से आप इसके बारे में पता कर सकते हैं। तो कैसा लगा हमारा आज का वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से करिएगा। तो चलिए आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।